सब्सक्राइब करें कामता साइबर टीवी को और लेटेस्ट वीडियो और अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाना न भूलें क्या हमारे mobile में virus लगता है क्या हमारे mobile में virus होता है क्या हमें mobile antivirus यूज़ करना चाहिए आज मैं इनी विस्यूपे आपसे बात करने वाला हूँ जी हों दोस्तों मैं राज इस कामता ciber tv पे फिर से आपका इंपर स्वाधत करता हूँ मैं बात करने वाला हूँ कि क्या हमारे मोबाइल में वाइरस लगता है क्या हमारे मोबाइल में एंटिवाइरस होना चाहिए और यदि एंटिवाइरस होना चाहिए तो किस तरह का एंटिवाइरस हमें यूज़ करना चाहिए एक्चुली में देखे किसी भी डिवाइस में जहां इस्टोरेज डिवाइस होता है जो इस्टोरेज डिवाइस होता है वहाँ वाइरस लगने की वाइरस होने की संभावना होती है और वहाँ पे उस तरह के डिवाइसे को हमें बचाना होता है और यह बचाने के लिए हम हम डाटा to learnえる & data को लेते हैं देते हैं। पेनध्राइब का यूज करते हैं। मेमोरी का करे cancer ठर्दी चर्डे यहांसे डाटा होता है। इसके साथी कई जगा से हम लोग डाउन्लोड करते हैं । डारेक्ट इंटरनेट से डाउन्लोड करते बिलकुल इस्तिमाल करना चाहिए और बिना एंटी वाइरस के चुकि आज के समय में हम अपने मोबाइल से कई तरह का financial transaction भी करते हैं तो वैसी स्कीति में तो हमें अपने मोबाइल में जरूर एंटी वाइरस का इस्तिमाल करना चाहिए अब बात करते हैं कि किस तरह के एंटी अपने मोबाइल में बिलकुल नहीं करें यह बिलकुल से नहीं होता है इससे बिलकुल किसी तरह का कोई वाइरस killer का ये काम नहीं करता है इससे कोई virus नहीं जाता है इससे थोड़ा बहुत junk file आपका हटाया जा सकता है लेकिन virus के मामलों में ये कोई काम नहीं करता है तो इस तरह के antivirus को आप बिल्कुल अपने mobile में इस्टोन नहीं करें इस तरह के antivirus से आपके virus जो है वो तो remove नहीं होंगे लेकिन एक चीज़ और यहां पे जो disadvantage है इसका वो यह है कि इससे आपका data theft होने का chance होता है इस तरह के जो app होते हैं यह battery consume करते हैं इस तरह के app जो है space consume करते हैं मतलब कि इसका कोई फायदा नहीं है free version जो google play store पे उपलब्द है antivirus इसका कोई फायदा आपके mobile को नहीं मिलता है अब बात है कि किस तरह के mobile antivirus का इस्तमाल हमें करना चाहिए जितने भी paid version mobile antivirus है वो अच्छे है वो बढ़िया है उसका इस्तमाल आप कर सकते हैं उसमें मैं जो आपको recommend करूंगा वो है क्यूखिल का total security यह आप इस्टॉल कर सकते हैं अपने mobile में यह आपको यहां play store पे भी मिल जाता है Amazon पे भी मिल जाता है आप इसका इस्तमाल करें उसके बाद fantastic क्यूखिल का ही एक antivirus है mobile के लिए especially बना हुआ है आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं इ traditional add-on feature है जो आपको इसमें मिल जाती है मैंने आपको इसपे एक वीडियो पहले भी बनाया था जो computer या laptop के लिए antivirus था उसी तरह से आप mobile के लिए क्यूखिल मैं recommend करता हूं आप इससे इस्तमाल कर सकते हैं यह बेहुत सूर अच्छी थे और बढ़िया है और इक चीज मैं आपको बतलाना चोंगा यदि आप directly play store से लेंगे तो आपको कुछ मंगा पड़ता है यदि आप Amazon से जा कर ले तो सेम प्राइस में दो साल की आपको antivirus है उसको uninstall कर दें immediately uninstall कर दें और जब भी अपने mobile में आपको कोई antivirus डालना हूं तो paid version डालें क्योंकि बिना antivirus का आपका आज के समय में mobile चलाना बिल्कुल खत्रे से खाली नहीं आपका mobile hack हो सकता है आपके mobile का data theft हो सकता है आपका mobile corrupt हो सकता है क्योंकि यह continuous antivirus आपके mobile पे attack कर सकता है चुकि आज के समय में ptm हो गया या internet banking हो गया इस तरह के apps का इस्तमाल हमलब frequently mobile पे करते हैं तो इस तरह के apps पे virus का attack ज़्यादा होता है तो इससे बचने के लिए आपको अपने mobile में antivirus के इस्तमाल जरूर करना चाहिए उमीद है यह वीडियो आपको तो प्लीज इसे लाइक करें शेयर करें यदि आपका कोई से क्वारी या सगेशन हो तो प्लीज कमेंडर बॉक्स में जरूर लिखें और यदि आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इससे सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह के technology updates झाल